लो एवरिवन आप सबका लाइव विद रेखा शर्मा में स्वागत है तो चलते हैं आम का अचार बनाने तो देखें ये मार्किट से मैं मैंगो ले आई थी कटवा के उसको मैंने अच्छी तरह दो लिया और फिर नमक और हल्दी के पानी में पूरी रात रखा अगले दिन मै ये अच्छी तरह सूख गया तो मैं आगई गार्डन में अचार को बनाने तो देखें यहां पर एड़ कर दिया मिठी सौफ दरदरी पिसी हुई मेथरे दरदरे और एड़ कर दिया कोलॉंजी भी दरदरी ये डेड़ सो डेड़ सो ग्राम है और एक बड़ा चमच जीरे का एड़ कर दिया बड़ा चमच सरसो का और एड़ कर दिया यहां मिर्च को एक बड़ा चमच एड़ कर दिया हल्दी एक बड़ा चमच क्योंकि हल्दी हमने पहले ही डाली हुई है और एड़ कर दिया इसमें नमक तो नमक एक कटोरी के लगभग है बड़ी एक कटोरी और देखिए फ्रेंड्स आचार बनाने के लिए तीन चीज़े इंपर्टेंट होती है कि जिस चीज का अचार हम डाल रहे हैं वो सुखा होना चाहिए उसमें तेल अच्छा होना चाहिए और नमक भी उसमें अच्छा मातरा में होना चाहिए तो देखें यहां पर हमारा अचार हो गया तयार इसको अच्छी तरह मैंने मिक्स कर दिया उपर नीचे हिला के और यमी यमी अचार बन कर हो गया तयार आप इसको इंस्टेंट भी खा सकते हो या एक दो दिन की धूप लगवा दीजिए और अराम से पूरे साल चलाईए तो कैसा लगा अचार इसी के साथ बाई बाई एंड टेक केर फ्रेंड